परमेश्वर के भवन में, परमेश्वर की उपस्थिति में आप सबका हम स्वागत करते हैं। आप अपने जीवन में जो कुछ भी नहीं समझना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो उसके लिए आपको उसके ऊपर अध्ययन करना पड़ेगा, स्टडी करना पड़ेगा, उसके ऊपर विचार करना पड़ेगा और अपने माइंड को उन हर एक बातों से जो आपने स्टडी किया है, विचार किया है, उनसे भरना पड़ेगा। पर तकलीफ क्या होती है पता है? इस संसार में दो ज्ञान अवेलेबल है, है ना, एक बुरा और एक अच्छा, एक झूठा और एक सच्चा। सही और सच्चे ज्ञान से जब आप अपने माइंड को भरते हो तो आप एक सही और सटीक सच्चा जीवन जी सकते हो। और सही और सच्चा ज्ञान सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर के पास है, है ना, सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर के पास। आज का जो मेरा वचन है, वचन का विषय है विश्वासी के अधिकार। बोलिए, विश्वासी के अधिकार। फिर से, विश्वासी के अधिकार। कौन है विश्वासी? कौन है यहां पर विश्वासी? कौन है? कुछ ही लोग हैं, सब लोग हैं। वेरी गुड। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। देखो, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि भाई हम कौन हैं, यहाँ पर क्यों बैठे हैं, जिसके पीछे हम चलना शुरू किए हैं वो कौन है। जब जितना हम परमेश्वर के बारे में जानेंगे उतना ही आप अपने बारे में भी जानोगे। क्यों? क्योंकि आपको बनाने वाला रचयिता परमेश्वर वो है, है ना। एक कुंभार के दुकान में आप जाओ और कोई एक नया बर्तन हो कि जिसको आपने कभी देखा ही नहीं है, है ना, एक नया ही बर्तन, उसका नाम क्या वो भी आपको पता नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा? उसके विषय में जानना पड़ेगा। किसको पूछोगे? जिस कुंभार ने उसको बनाया है। यदि वो कहेगा कि ये एक गुल्लक है जिसमें पैसा आप डाल सकते हो और जमा कर सकते हो, और ये जब आपको जरूरत पड़े इस गुल्लक को तोड़कर इस पैसे को आप निकाल सकते हो। उसने गुल्लक बनाया है, आपको पहले नहीं पता था कि इसको गुल्लक कहते हैं, क्योंकि उसने बनाया है वो आपको समझाएगा। पर कब? कुंभार के पास जाकर उसको पूछते हैं तब। आपके जीवन के विषय में भी उस परमेश्वर को जब आप पूछोगे जिसने आपको बनाया है, तभी आप अपने बारे में सटीक और सच्ची बातें जान पाओगे। वरना ये संसार, ये दुनिया बैठी पड़ी है आपके मन में, आपके विचारों में, आपकी आंखों के द्वारा, मीडिया के द्वारा, न्यूज़ के द्वारा, सोशल मीडिया के द्वारा हर एक प्रकार की बातें डाले कि जो सही नहीं है, है ना, जो आपके लिए भी सही नहीं है।
आज के विषय में हम आगे बढ़े उससे पहले यह जानना आवश्यक है कि क्योंकि मैं विश्वासी हूं, मैं एक कलीसिया का पार्ट हूं, एक कलीसिया का भाग हूं, मसीह की देह जो कलीसिया है जिसका सिर मसीह यीशु है, मैं उसका पार्ट हूं, मैं उसका भाग हूं, तो मुझे कई अधिकार मिले हैं। बोलो, प्रभु यीशु में मुझे कई अधिकार मिले हैं। इन दिनों में कई सारे सरमन, कई सारे प्रभु के दासों के द्वारा, यहाँ पर भी प्रभु के वचनों के द्वारा कई सारी बातें हमने प्रभु के दूसरे आगमन के विषय में जानी और सीखी है ना। हम दूसरे आगमन की राह देख रहे हैं, पर दूसरे आगमन से पहले कलीसिया में एक ऐसा जन विश्वासी समुदाय खड़े खड़ा होने वाला है जो बड़े परमेश्वर के सामर्थ्य में काम करने वाला है। एक बड़ा समुदाय जो सामर्थ्य के साथ काम करने वाला है और जो वचन कहता है कि जो आंखों ने नहीं देखे, जो कानों ने नहीं सुने, वैसे काम होने वाले हैं। हालेलुया। क्या ऐसे सामर्थ्य में आप चलना चाहते हो? तो आज का वचन आपके लिए है। अभी जब गवाहियां चल रही थी, पास्टर अमित ने एक बात बताई कि ऐसे एक लेवल पर बढ़ो कि जहां आपको पास्टरों को अभी कॉल ना करना पड़े। ये कब होगा? जब आप अपने अधिकारों को जानोगे, है ना। प्रभु ने सिर्फ पास्टरों को, अपोस्टल को, प्रोफेट को ही अधिकार नहीं दिए है। बाइबल कहता है कि हर एक विश्वासी को अधिकार है, है ना। हर एक विश्वासी को वो मसीह की देख में, देह में एक, अ, क्या बोलेंगे उसको, हायरार्की को क्या बोलेंगे, एक, एक व्यवस्था है ना कि अपोस्टल है उनके कुछ काम है, प्रॉफिट है उनके कुछ काम है, टीचर है उसके कुछ काम है। ये एक हायरार्की है, हर एक कंपनी में हर एक जगह पर होती है। वैसे ही परमेश्वर के राज्य में भी ये एक व्यवस्था है, पर परमेश्वर हर एक अपने बच्चे को उतना ही बहुमूल्य जानता है जिस, जितना उनका हर एक बच्चा हो। नहीं, कोई उसमें ऊपर या नीचे नहीं है। हर एक बच्चे को प्रभु प्रेम करता है, हर एक विश्वासी को प्रभु प्रेम करता है, इसीलिए अधिकार भी हर एक विश्वासी को दिया है। हालेलुया। हम कई बार पाते नहीं हैं क्योंकि हम उस अधिकार का उपयोग नहीं करते हैं, और उस अधिकार का हम उपयोग नहीं करते हैं क्योंकि उस अधिकारों के बारे में हम जानते नहीं हैं, है ना। मान लो कि आपको पैसों की आवश्यकता है, आपके घर में कहीं पे कोने में एक दस लाख का चेक पड़ा है, आपको पता ही नहीं था, हो सकता है आपके, अ, पापा या उनके दादा ने रखा हो, आपको पता ही नहीं था, तो आप उसका इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। कब इस्तेमाल कर पाओगे? यदि आपको पता है कि मेरे घर में वो चेक पड़ा है और मैं उसका इस्तेमाल कर सकता हूं। जब तक हम कुछ बातें नहीं जानते हैं, हम उसको उपयोग में नहीं लाते हैं और इसलिए हम उसको कार्य में हमारे जीवनों में नहीं देख पाते हैं।
शिकागो सिटी में एक इंसान था, वो हर एक चौरा, मतलब एक चौराहा था, वहाँ हर रोज बैठा करता था। और वहाँ नहीं, हम भी जाते हैं, कोई बैठा है, हम हमसे जो भी बन पड़ता है उनके लिए पाँच रुपया, दस रुपया, पचास रुपया, जो भी हमसे होता है हम करते हैं। वैसे ही वो भाई भी अपने जीवन का गुजारा करने के लिए ऐसे चौरा, चौराहे पे बैठा रहता था। और रात को सोने के लिए उसने एक रूम भाड़े पे लिया था, जिसका आज के, आज से लगभग कई सालों पहले, पचास साल से पहले की ये बात है, तब उसका रेंट वो तीन डॉलर देता था महीने का, तीन डॉलर एक रूम में रात को सोने के लिए। पूरा दिन वो एक चौ-, चौराहे पे बैठा रहता था, रात को सिर्फ सोने के लिए एक रूम में जाता था। समय गया, एक समय आया, एक दिन आया कि उनके आसपास के लोगों ने ये ऑब्जर्व किया कि ये भाई जो यहाँ पर सोते हैं वो तीन दिन से बाहर नहीं आए हैं, आज चौथा दिन है। तो उनको थोड़ी चिंता हुई और वहाँ जाकर उन्होंने छानबीन की, दरवाजे को तोड़ा और खोला तो वो भाई मरा हुआ था। और उसके बाद हॉस्पिटल में ले गए, नहीं जैसे अक्सर जो भी, अ, सिस्टम होती है, पोस्टमार्टम किया गया और उसमें पता चला कि वो भाई, अ, नहीं, माल न्यूट्रिशंस मतलब खाने की कमी, कुपोषण के कारण वो भाई मर गया। और जो भी उनका सामान था, जहां वो सोता था, बैठा रहता था, और उनके कमर पर एक पट्टा हमेशा बांधा हुआ रहता था। इंग्लिश में उसको, अ, मनी बेल्ट कहते हैं, है ना। आपने कभी देखा होगा कमर पे एक पट्टा ऐसा और ऐसा बक्सा होता है ना कि आप पैसा या कुछ भी अपनी ज़रूरी चीज़ें उसमें रख सकते हो। एक मनी बेल्ट बांधा हुआ था और उस मनी बेल्ट में जब वो मर गया ट्वेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर थे, तेईस हजार डॉलर उसके पास था भी, पर वो उपयोग नहीं कर पाया, उन्होंने उपयोग नहीं किया। कई बार हमारे पास होता है पर हम उसको उपयोग नहीं करते हैं। मान लो कि वो तेईस हजार डॉलर से उसने सही से अपना ख्याल रखा होता, वो अच्छे से अच्छे बेस्ट रेस्टोरेंट में खाना खा सकता था। तेईस हजार डॉलर आज से पचास साल पहले बहुत बड़ी अमाउंट होती है, है ना। वो अच्छे से अच्छे रूम को रेंट, या मैं तो कहूँगा होटल में रह सकता था उतने पैसों के साथ, पर उनके पास होकर भी उसने उपयोग नहीं किया, इसलिए वो कुपोषण के कारण, पैसा होने के बावजूद वो कम खाना खाने के द्वारा, कुपोषण के द्वारा मर गया। हम भी एक विश्वासी होकर कई सारे ऐसे हमारे अधिकार हैं जिसको नहीं जानते हैं, और इसीलिए छोटी-मोटी तकलीफों में भी बीमारियां आ जाती है, मुश्किलें आ जाती है, हमें किसको कॉल लगाऊं, है ना, किसको बात करूं, कौन मेरे लिए प्रार्थना करेगा। प्यारो, परमेश्वर ने आपको अधिकार दिया है, परमेश्वर का हर एक बच्चा उनके लिए उतना ही महत्वपूर्ण है और वो अधिकार आपको दिया गया है। होशिया चौथा अध्याय छठे कलम में ऐसा लिखा है, निकालो मत, कि मेरी, मेरे ज्ञान के न होने से मेरी प्रजा नष्ट हो जा रही है। मेरे ज्ञान के क्या होने से? न होने के कारण। और उसके सामने परमेश्वर का वचन कहता है कि यदि तुम सत्य को जानोगे तो सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। ज्ञान, कौन सा ज्ञान हमें चाहिए? परमेश्वर का ज्ञान। वो ज्ञान नहीं है, वचनों का ज्ञान नहीं है, प्रभु से हम जुड़े नहीं है, तो इसीलिए हमारे अंदर परमेश्वर का वचन क्या है? सत्य है। वो सत्य का प्रकाश जब तक हम में नहीं आएगा, वो सत्य हमें कैसे स्वतंत्र करे? और वो सत्य का प्रकाश प्रभु के वचनों के द्वारा हमारे अंदर आता है। हालेलुया। देखो, मसीहत एक विश्वासी जीवन जो हम जी रहे हैं, मसीहत यह नहीं है कि हम परमेश्वर से क्या पाने वाले हैं, है ना। मसीहत यह है कि हम मसीह में क्या पा चुके हैं, क्योंकि ऑलरेडी काम तो पूरा हो चुका है। जो कुछ भी करना था प्रभु यीशु मसीह ने कर दिया है और हमारे लिए हर एक आत्मिक आशीष जो अवेलेबल करनी थी वो कर दी है। पर क्योंकि उन विषयों के बारे में, उन चीज़ों के बारे में हम जानते नहीं हैं, अभी भी एक हारा हुआ, निराश, उदास, तकलीफों में या कोई भी ऐसी मुश्किलें आ जाए, हम तुरंत रोने लगते हैं या निराश हो जाते हैं, है ना। यदि एक विश्वासी विजयवंत जीना, विजयवंत जीवन जीना चाहे, उनके पास हर एक आशीषें मौजूद है, सिर्फ जो अधिकार उसको मिला है उसका उसको उपयोग करना है। जैसे आप उस अधिकार को जानोगे, उसको मुंह के द्वारा, शब्दों के द्वारा बयां करोगे, जाहिर करोगे, वो आपके जीवन में रियलिटी यानी कि वास्तविकता बन जाएगा, है ना। जब हम बीमार होते हैं, हमारी कलीसिया में कई लोग नहीं चंगाई की गवाही देते हैं। एक समय पे वे बीमार हुए, कोई ना कोई रोग ने उनको पकड़ा, पर जैसे ही उन्होंने प्रार्थना की, प्रभु के वचनों को अंगीकार किया कि प्रभु तेरा वचन यशायाह तिरपन चार पांच में कहता है कि तेरे कोड़े खाने से हम चंगे हो चुके हैं, होंगे नहीं, हो चुके हैं। प्रभु का वचन पहला पतरस दो चौबीस में कहता है कि प्रभु तेरे घावों से हम चंगे हुए हैं। जैसे हम उस जो ऑलरेडी हमारा है, जो चंगाई ऑलरेडी हमारे लिए कर दी गई है, जैसे ही हम उसको स्वीकार करते हैं, हम चंगे हो जाते हैं। वो चंगाई ऑलरेडी हमारे लिए उपलब्ध है। जैसे ही हम उसको अंगीकार करेंगे, स्वीकार करेंगे, शब्दों से उसको जाहिर करेंगे, वो चंगाई हमारे लिए है। वैसे ही हर एक चीजों के विषय में है, हर एक चीजों के विषय में बाइबल ऐसा कहती है कि परमेश्वर ने जब अपना एक लौता पुत्र हमसे नहीं रख छोड़ा है ना, मतलब कि सब कुछ दे दिया है। हम आगे बढ़ेंगे एफेसियों की पत्री में क्या कुछ बातें हमारे लिए लिखी गई है। एक प्रॉपर्टी के विषय में सोचो, मान लो कि एक प्रॉपर्टी है और वो प्रॉपर्टी के कागजात कोई दिन आपके घर में से निकलते हैं आपके पापा के नाम से, और उन्होंने वारसाई में आपका भी नाम लिखा है कि मेरे बाद ये प्रॉपर्टी इनको दी जाए। आपको नहीं पता था कि वो प्रॉपर्टी आपकी है, पर जिस दिन कागजात मिला उस दिन से आप फूले नहीं समाओगे, है ना? ये, ये तो हमारा है, ये मेरा है। क्यों? क्यों वो खुशी आई? क्योंकि अब आप जान गए, आपके पास एक पक्का आधार है, एक पक्का आधार कि ये प्रॉपर्टी में मेरा नाम लिखा है, मेरे पास ये कागजात अभी आ गया है। प्यारो, आपकी जो जो प्रॉपर्टी है ना, परमेश्वर ने आपको ऑलरेडी लिख कर दे दी है, लिख कर दे दी है। पर क्योंकि हम पढ़ते नहीं हैं, हम जानते नहीं हैं और हम उसका इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। हमारा जो विषय है विश्वासी के अधिकार, तो सबसे पहले भाई विश्वासी कौन है? निकालिए यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका छठा अध्याय और सुड़तालीसवीं आयत, 47, यूहन्ना 6 वचन 47 पढ़ेंगे साथ मिलकर अगर निकला है तो। आइए एक साथ पढ़ते हैं ना, 1 2 3 एक साथ। मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि कोई विश्वास करता है अनंत जीवन उसी का है। इंग्लिश में ऐसा लिखा है, who believes in me, जो कोई मुझ में विश्वास, विश्वास करता है, है ना। गुजराती में भी वैसा ही है, यहाँ शायद थोड़ा ट्रांसलेशन में ये है, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि जो कोई मुझ पर, मुझ पर मतलब किस पर? प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करता है, अनंत जीवन उसी का है। परमेश्वर के वचन, परमेश्वर के राज्य में एक जीवन के सिद्धांत है। हर एक परमेश्वर के जो वचन है ना, वो जीवन के सिद्धांत है, क्योंकि सृष्टि पर हमें जीवन दिया गया है और जीवन को जीने का, उसको अच्छे से जीने का, प्रभु के, के लिए कैसे जीने का, उसके लिए हर एक सिद्धांत हमें परमेश्वर ने ऑलरेडी दे दिए हैं। प्रभु यीशु मसीह पर आपका और मेरा जो विश्वास है प्यारो, ये व्यर्थ नहीं है, है ना। ये संसार कई सारी बातों में आज धोखा खा रहा है, क्योंकि कई लोग आज प्रभु यीशु मसीह का विरोध कर रहे हैं, कई लोग उनको सिर्फ युग पुरुष कह रहे हैं, कई लोग उनको सिर्फ कि एक अच्छे आदर्श, उनके सिद्धांतों को हम मान सकते हैं, कई लोग उनकी आलोचना करते हैं। पर प्यारो, कई ऐसी चीजें हैं कि जो कोई भी मनुष्य में कभी आप नहीं पाओगे। आपका और मेरा विश्वास जो है ना, वो एक दृढ़ बुनियाद पर टिका हुआ है, एक पक्की बुनियाद।
प्रभु यीशु मसीह का जन्म एक कवारी के द्वारा हुआ, वर्जिन बर्थ, कुंवारी के द्वारा प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ। साइंस कभी इसको समझा नहीं पाएगा क्योंकि वो पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से हुआ है, है ना, आत्मिकता से हुआ है। आत्मिक बातें हैं जो दैहिक मनुष्य कभी नहीं जान पाएगा। दैहिक मनुष्य उसकी, उसको लॉजिक में ढूंढता फिरेगा, पर आत्मिक बातें बाइबल कहता है उसके आत्मा के द्वारा हम सिखाए जाते हैं, उनकी आत्मा के द्वारा हम समझने पाते हैं। प्रभु यीशु मसीह का जन्म एक चमत्कार था, कंवारी के द्वारा जन्म हुआ एक चमत्कार। प्रभु यीशु मसीह का क्रूस के ऊपर बलिदान हुआ, वो क्रूस उनको मार नहीं पाई थी, भले ही उनको क्रूस के मृत्यु की सजा दी गई थी, पर वो क्रूस और वहां के रोमन सल-, सल्तनत के सैनिक जो सबसे क्रूर हुआ करते थे वो उनको मार नहीं पाए थे। जब तक प्रभु यीशु मसीह ने ना कहा कि हे पिता मैं मेरा प्राण तुझे देता हूं, जब तक उन्होंने अपने प्राण को खुद नहीं त्यागा, मृत्यु भी उनके ऊपर हावी नहीं हो पाई थी। क्योंकि जीवन, मृत्यु, स्वर्ग, स्वर्गदूत, शैतान, इस संसार में कुछ भी हो, दृश्य अदृश्य, प्रधान, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, सबको बनाने वाला वो परमेश्वर है, है ना, सबको बनाने वाला वो परमेश्वर। उनका जन्म एक चमत्कार था, उनका मृत्यु एक चमत्कार था, उन्होंने खुद अपने प्राण को त्यागा था और उसके बाद उनका पुनरुत्थान, ये तो सबसे बड़ा चमत्कार था। वो पुनरुत्थान की सामर्थ्य है जिसके कारण आज कलीसिया जिंदा है और टिकी हुई है और प्रभु के आगमन तक रहेगी। हालेलुया। उसका जन्म नहीं, हम, हमारा विश्वास किस पर है कि प्रभु यीशु मसीह के जन्म के ऊपर हम विश्वास करता है कि वे, वे कवारी के द्वारा, वो कवारी के द्वारा जन्मा है ना। प्रभु यीशु मसीह को क्रूस के ऊपर बलिदान किया गया आपके और मेरे पापों के लिए, समस्त स-, अ, संसार के पापों के लिए। जो कोई भी उसके ऊपर विश्वास करे उनके सारे पाप क्षमा हो गए और वो अनंत जीवन पाएगा। वो हमारा विश्वास है। हम विश्वास करते हैं कि वो पुनरुत्थान हुआ है। प्यारो, उसका पुनरुत्थान होना, मृत्यु में से जी उठना, उसमें बहुत सारी गहराइयां छुपी हुई है, बहुत सारी। क्योंकि कई लोगों के बारे में नहीं, उसके बाद जब लोगों के लिए दुआ की गई, इवन उसके पहले जो परमेश्वर के दास थे, लोगों के लिए दुआ की, वो चंगे हुए, पर वो बाद में मर गए, है ना, वो बाद में मर गए। पर प्रभु यीशु मसीह पुनरुत्थान हुआ, मृत्यु में से जिलाया गया और 520 से ज्यादा लोग वहां पर मौजूद थे जब वो खुद स्वर्ग के ऊपर चढ़ गया। जिंदा मसीह पुनरुत्थान होने के बाद स्वर्ग पर चढ़ गया और 500 से 20 से ज्यादा गवाह वहां पर मौजूद थे जिन्होंने अपनी आंखों से देखा उनको जाते हुए।
और कई बार लोग सिर्फ उसको नहीं, क्रूस पर हुआ जड़ाया हुआ मामूली सा कि ये कैसा परमेश्वर कि इसको वो खुद अपने आप को नहीं बचा पाया, वो खुद अपने आप को बचा नहीं पाया। वो शैतान का वहां पर सेंटेंस है, पता है जब उनका क्रूसिफिक्शन होता है वहां शास्त्री और फरीसी और कई लोग, इवन सैनिकों में से कुछ लोग अपने आप को बचा, है ना। वो शैतान के नेगेटिव थॉट्स है, नेगेटिव सोच है जो प्रभु यीशु मसीह के ऊपर भी डालने की कोशिश की गई। और हमारे जीवनों में भी कई बार ये ऐसा होता है। जब बच्चे आप स्कूल में पढ़ाई कर रहे होते हैं, आप अच्छा कर रहे हो, सही कर रहे हो, पर कई लोग बोलेंगे, हंसेंगे, नहीं इसको तो कुछ नहीं आता, भले ही आपको आता है, लोग क्या कहेंगे, इसको कुछ नहीं आता है। आप आगे जाओगे कुछ बोलने के लिए, पीछे से ह-, नहीं आवाज़ें शुरू हो जाएगी हंसने की, फी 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 फी, सब कुछ शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो आपको निराश करना चाहते हैं। पर प्यारो, आप में वो परमेश्वर जिंदा है, उसका सामर्थ आप में है। जब आप जॉब में हो, बिजनेस में हो, कोई भी आगे ऐसे नेगेटिव विचार, नेगेटिव सोच, लोगों की नेगेटिव बातें, वो आपको पीछा न करना, करने पाए। पर आप खुद कन्फेस करें कि मैं मसीह में हूं और मसीह मुझ में जीता है और मैं मसीह में जयवंत हूं। बोले मेरे साथ, मैं मसीह में जयवंत हूं, मैं मसीह में जयवंत हूं, क्योंकि मेरा परमेश्वर वो खुद एक सुपरनेचुरल चमत्कारिक परमेश्वर है, है ना। वो कोई ऐसा वैसा परमेश्वर नहीं है, वो क-, सिर्फ राजा नहीं था, वो युगों का और सनातन राजा है। वो राजाओं का राजा था, राजाओं का राजा है और आने वाले युग में या राजाओं का राजा रहेगा। हालेलुया। वो हमारा परमेश्वर है, उस परमेश्वर के ऊपर हम विश्वास करते हैं। यहाँ तक कि जब प्रभु यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया, उन्होंने खुद बोलकर अपना प्राण त्याग दिया। जब उन्होंने प्राण त्यागा तब तो वहाँ पर नहीं अथाह अंधकार छवाया, छाया हुआ था, और वहाँ पर उनके मृत्यु की जो, अ, अथॉरिटी जिनको दी गई थी कि आपको ये क्रूसिफिक्शन संभालना है, चीफ कमांडर जो कई सैनिकों सैनिक उनके साथ थे और एक चीफ कमांडर था, जब उन्होंने अपने प्राण त्यागे उसके बाद बाइबल भी कहती है और इतिहास कहता है, प्यारो कोई इसको ठुकरा नहीं सकता, कोई इसको ठुकरा नहीं सकता। इतिहास भी कहता है कि धरती कंपी, धरती कांप उठी, वहां के पत्थर लड़खड़ाए, यहां तक कि मंदिर का जो पर्दा था वो ऊपर से नीचे, नहीं नीचे से ऊपर, ऊपर से पूरा पूरा फट गया। इतिहास ये कहता है, इतिहास ये दावा करता है। और वो कमांडर जब ये हुआ, वो जो चीफ कमांडर था वो अपने घुटनों पर आ गया, वो अपने घुटनों पर आ गया और कहता है कि सच में ये परमेश्वर का पुत्र है, सच में Truly he is the son of God, सच में ये परमेश्वर का पुत्र है। प्यारो, उस परमेश्वर के ऊपर हम विश्वास करते हैं। आपका और मेरा विश्वास वो व्यर्थ नहीं है, वो किसी ऐसी चीजों पर नहीं है कि जो खुद अपना हाथ पैर ना हिला पाए, जो खुद ना बोल पाए। हमारा विश्वास वो जिंदा परमेश्वर के ऊपर है और वो आज तक आप में, मुझ में और हमारे बीच में वो जीवित है और आता है। और वो नहीं, 2000 साल अब तो हो गए हैं, लोग उनके दूसरे आगमन की राह देख रहे हैं और ये हमारा पक्का विश्वास है कि वो एक दिन आने वाला है मुझे और आपको लेने के लिए। ये हमारा विश्वास है। प्यारो, आपके विश्वास की जो जड़ें हैं ना, उनको मजबूत करे, क्योंकि आने वाले समय में कई सारी चीजें ऐसी डाली जाएगी जहां आपको संदेह हो। इसीलिए आज हम कहते हैं कि अपने विश्वास की जड़ों को मजबूत करें। कोई भी संसार का छल, वो क्या है, भुला नहीं, भूल भुलैया जैसी बातें, छलावा आपको कमजोर ना करे, आपके विश्वास को कमजोर ना करे। जितना भी हो सके इन दिनों में जब बाइबल हमारे पास है, जब हम रोज पढ़ सकते हैं, अपने विश्वास को मजबूत करें, स्ट्रांग करें। Be strong in the Lord, परमेश्वर में मजबूत हो, उनके, उनके ऊपर जो हमारा विश्वास है उसमें अपने आप को मजबूत करें। देखो क्यों ये बात हम समझ रहे हैं, क्योंकि हम विश्वासी के अधिकार के बारे में जानना चाहते हैं। सबसे पहले हम विश्वासी है और हमारा विश्वास क्या है ये जानना बहुत जरूरी है। जब हम हमारे विश्वास में मजबूत हो जाते हैं कि किसके ऊपर हम भरोसा रखते हैं, वो कौन है, वो मामूली नहीं है, वो सनातन राजा है, युगों का राजा है, वो जिंदा परमेश्वर है और वो कल, आज और युगानुयुग वैसा का वैसा परमेश्वर है। वो प्रभु यीशु मसीह जो आपके और मेरे और समस्त स-, संसार के लिए मृत्यु हो गए और उसके बाद वो पुनरुत्थान हुए, जैसे वो जी रहे हैं वैसे हम भी जिएंगे और इसीलिए उन्होंने हमें अनंत जीवन देने का वायदा दिया। जो कोई उसके ऊपर विश्वास करे उनको अनंत जीवन मिले। उस परमेश्वर के ऊपर हम विश्वास करते हैं। हमारी डेस्टिनी प्रभु के संग एकदम सिक्योर है, है ना, एकदम सिक्योर। देखो दो डेस्टिनी होती है ना, प्रारब्ध कि आखिर में हम कहाँ जाने वाले हैं। तो एक इस संसार में जब हम जीवन जी रहे हैं, नहीं, आपका ध्येय हो सकता है कि भाई मैं डॉक्टर बनूंगा, मैं इंजीनियर बनूंगा और जो भी आमदनी आती है उससे मैं मेरा परिवार चलाऊंगा, एक अच्छा इंसान बनूंगा और कई लोगों की सेवा करूंगा। वैसे आपकी एक डेस्टिनी इस संसार की कुछ ना कुछ हो सकती है। और दूसरा है कि इस मृत्यु के बाद मेरा अनंत काल कहाँ बीतेगा, है ना। दूसरा डेस्टिनी नर्क में या परमेश्वर के साथ उसके अनंत जीवन में, अथाह कुंड में या परमेश्वर के भवन में, परमेश्वर की हुजूरी में, परमेश्वर के संग अनंत काल। दो डेस्टिनी है, एक पृथ्वी पर का और प्रभु के संग का, जो अनंत कालिक है। इस पृथ्वी पर का, इस पृथ्वी तक, इस पृथ्वी पर जब तक आपकी सांस चालू है तब तक वो रहेगा। पर जो दूसरी डेस्टिनी है वो अनंत कालिक है और उसके लिए हमें अपने आप को तैयार करना है।
आत्मिक बातें वो आत्मिक रीति से आत्मा के द्वारा समझनी पड़ेगी, है ना। हमने बात किया विश्वास के बारे में, हमारे विश्वास के बारे में कि प्रभु यीशु मसीह के ऊपर हम क्यों विश्वास करते हैं। अभी जब हम एक विश्वासी बन चुके हैं, है ना, पिछले दिनों में हमने पश्चाताप के ऊपर और, और भी कई शिक्षाएं पाई। जब हम ऑलरेडी अब हम विश्वासी हैं तो विश्वासी होकर हमारे जो अधिकार है, कौन सी कौन सी ऐसी आशीषें हैं जो हमें मिल चुकी है, कौन से ऐसे अधिकार है जो हमें मिल चुके हैं। तो मेरे साथ निकालिए एफेसियों की पत्री, उसका पहला अध्याय। सबसे पहले पढ़ेंगे तीसरी और चौथी आयत, तीसरी आयत और बाद में पंद्रह, पंद्रह से आगे पढ़ेंगे। एफेसियों की पत्री पहला अध्याय और तीसरी आयत। क्योंकि हम विश्वासी हैं, हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीषें दी है। कौन से प्रकार की? सब प्रकार की। कौन सी आशीषें? आत्मिक आशीषें दी है। सब प्रकार की आत्मिक आशीष हमें मिली है। और प्रभु के संग हमें स्वर्गीय स्थानों में, हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में, है ना, सब प्रकार की आत्मिक आशीष मिली है। मिलेगी ऐसा लिखा है वहां, यहां पर क्या लिखा है? मिली है। आपको मैं पैसा दूं, आपने ले लिया तो आपको वो पैसा मिल गया। वचन कहता है प्रभु हमें, प्रभु ने हमें स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीषें हमें मिली है, हमें मिल गया है, वो हमारे पास है। सिर्फ हम, हमें ये पहले तो एक्सेप्ट करना पड़ेगा, हमें जानना पड़ेगा, हमें स्वीकार करना पड़ेगा और बाद में उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा, उपयोग करना पड़ेगा। आगे पौलुस के द्वारा जो एक प्रार्थना, नहीं सत्तरवीं, अ, ओके, सत्रहवीं आयत हम पढ़ेंगे, पंद्रह से आगे मैं पढ़ता हूँ ताकि अच्छे से उसको समझ पड़े, समझ पाए। ये एक्चुअली में आखिर में तो पवित्र आत्मा की प्रार्थना है जो पौलुस के द्वारा हम तक पहुंची है, है ना। इस कारण मैं भी उस विश्वास का समाचार सुनकर जो तुम लोगों में प्रभु यीशु पर है और सब पवित्र लोगों पर प्रकट है, तुम्हारे लिए धन्यवाद करना नहीं छोड़ता और अपनी प्रार्थनाओं में तुम्हें स्मरण किया करता हूं कि हमारे प्रभु यीशु मसीह का परमेश्वर जो महिमा का पिता है, तुम्हें अपनी पहचान में ज्ञान और प्रकाश की आत्मा दे। क्या दे? ज्ञान और प्रकाश की आत्मा दे। और तुम्हारे मन की आंखें, बोलिए, तुम्हारे मन की आंखें ज्योतिर्मय हो कि तुम जान लो कि उसकी बुलाहट की आशा क्या है।
ज्ञान और प्रकाश की आत्मा, उसको प्रकाशन की आत्मा भी बोल सकते हैं ना, प्रकाशन। देखो प्रकाश और प्रकाशन क्या है, मान लो कि इधर अंधेरा है, आप यहाँ पर ऐसे चलोगे, ये, अ, पोडियम इधर रखा है, आप देख नहीं पाओगे, है ना, टकरा जाओगे। पर जैसे ही आप स्विच ऑन करोगे, लाइट आएगा, वो लाइट, वो प्रकाश इसके ऊपर पड़ेगा, आपको सब कुछ सही सही दिखाई देगा कि ये क्या है, है ना। प्रकाशन, आप उसको देख पाओगे, समझ पाओगे। तो ज्ञान और प्रकाशन की आत्मा, spirit of wisdom and spirit of revelation, ये प्रार्थना है। आप खुद अपने व्यक्तिगत प्रार्थना में इसको शामिल करें, और अभी भी हम इसको कन्फेस कर सकते हैं, इस प्रार्थना को हम कर सकते हैं। आप कहिए कि इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि मुझे आपकी पहचान में, क्योंकि हम परमेश्वर से बातें कर रहे हैं ना, आपकी पहचान में ज्ञान और प्रकाश की आत्मा मुझे दे, और मेरे मन की आंखें ज्योतिर्मय हो कि मैं जान सकूं, कि मैं जान लूं कि प्रभु जो बुलाहट तूने दी है उसकी आशा क्या है। हम सब प्यारे बुलाए गए हैं, हम सबको प्रभु ने बुलाया है। आप सोचो अपने पुराने जीवन के बारे में, कहीं अपने परिवार में थे, हम कैसे रहते थे, कैसे जीते थे। एक समय आया कि सच्चा परमेश्वर किसी ना किसी के द्वारा हमारे जीवनों में आया, हमने उसको स्वीकार किया, और उसके बाद पहले की सोच और अभी की सोच, उसमें कितना अंतर है। पहले का जीवन और अभी जो जीवन आप जी रहे हो उसमें कितना अंतर है। क्योंकि जैसे जैसे हम उसको जानते हैं, नहीं, हम, हम, ह-, हमारी मन की आंखों में उसका प्रकाश आता है उसके वचनों के द्वारा। उनके वचनों के द्वारा हमारी आंखें ज्योतिर्मय होती है। और इसीलिए ये प्रार्थना करनी जरूरी है कि प्रभु हमें ज्ञान का आत्मा दे, प्रकटीकरण का आत्मा दे, है ना, कि हमारी जो आंखें हैं वो उन वचनों को जब हम पढ़े तब उसको हम समझ पाए कि वे परमेश्वर का वचन क्या कहता है। और इसके बाद, इसके बाद जब आप वचन पढ़ोगे, आप परमेश्वर के प्रकाश से भर जाओगे, आप परमेश्वर की सत्यता से भर जाओगे, आप परमेश्वर की योजनाओं को जो आपके विषय में उन्होंने की है उन योजनाओं को समझ पाओगे कि मेरे विषय में परमेश्वर क्या चाहता है, मेरे विषय में परमेश्वर क्या चाहता है। प्यारो, ऐसे ही परमेश्वर ने मुझे और आपको जन्म नहीं दिया है, है ना, एक उद्देश्य के साथ जन्म दिया है। उस उद्देश्य को आप समझने पाओगे, पर कब?
जब जब आप प्रार्थना करते जाओगे, जैसे जैसे प्रार्थना करते जाओगे, प्रभु आप उनके वचनों के द्वारा, उनके दासों के द्वारा आपके संग बातें करेगा। और वो जो भी हिडन चीजें हैं, जो भी गूढ़ अंधकार में भरी हुई है, परमेश्वर अपना उजियाला उधर डालेगा और आप अपने जीवन के विषय में कई सारी बातें को जान पाओगे। अपने भविष्य के विषय में आप चिंता नहीं करोगे, आप निश्चिंत हो जाओगे कि जब मैं मसीह में हूं, मेरा भविष्य प्रभु यीशु मसीह के साथ सुरक्षित है। हालेलुया। एक विश्वासी को, क्योंकि विश्वासी के अधिकार के बारे में हम बात करने वाले हैं ना, एक विश्वासी को सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि मैं कौन हूं, है ना, मैं कौन हूं, मैं मसीह में कौन हूं। परमेश्वर ने अपने स्वरूप और प्रतिमा में, मतलब जैसा परमेश्वर है वैसा ही हमें बनाया है, है ना। और मसीह में हमें क्या-क्या मिला है, तो हमने अभी वचन पढ़ा कि प्रभु ने तो सारी आत्मिक आशीषें हमें दे दी है, हमें वो आत्मिक आशीषें मिली है, पर क्यों हम अभी भी देख नहीं पा रहे हैं? क्योंकि उसको हमने समझा नहीं है, जाना नहीं है, और इसीलिए उस आ, उस आत्मिक आशीषों का हम इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। पर जैसे जैसे आप जानते जाओगे, आप उसका इस्तेमाल कर पाओगे। और मसीह में हम क्या कर सकते हैं? क्योंकि जब हम प्रभु यीशु मसीह के ऊपर विश्वास करते हैं, हम क्या कर सकते हैं? सबसे बड़ी बात बाइबल में जो प्रभु ने कही है कि मेरे ऊपर विश्वास करने वाले लोग मुझसे बड़े-बड़े काम करेंगे, मुझसे बड़े-बड़े। और वो हमने आरंभ नहीं, प्रारंभिक कलीसिया में देते, अ, होते हुए देखा है और आज तक हम देख रहे हैं। प्रभु कल भी लोगों को चंगा करता था, यीशु के नाम से कल भी चंगाया होती है जो होती थी, आज भी चंगाया होती है। प्रभु यीशु मसीह के नाम में कल भी सारे दुख दर्द मिटाए जाते थे, लोगों को उनको उनकी भविष्य की योजनाएं मिलती थी। उसी यीशु मसीह के नाम में आज भी वो हो रहा है। कल भी कलीसियाएं बढ़ रही थी, आज भी कलीसियाएं बढ़ रही है। प्रभु को मानने वाले, प्रभु पर भरोसा करने वाले लोग दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। कितना भी उनके खिलाफ आप बात करो, वो बढ़ते ही जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि सच्चाई आप कितना भी रोको वो कभी रुक नहीं पाएगी, वो आगे बढ़ती जाएगी, है ना। प्रभु का जीवन वो खुद जीवन का स्रोत है, इस संसार का मृत्यु उनको रोक नहीं पाएगा। वो जीवन बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, क्योंकि परमेश्वर ने अपना एक लौता पुत्र दे दिया इस संसार में बलिदान होने के लिए कि जो कोई उसके ऊपर जी-, विश्वास करे वो अनंत जीवन पाए। और इसीलिए वो जीवन बहता जा रहा है, बहता जा रहा है। नए नए लोग प्रभु पर विश्वास कर रहे हैं और प्रभु के जीवन में, अनंत जीवन में शामिल हो रहे हैं। हालेलुया, हालेलुया।
प्रभु यीशु मसीह इस संसार में क्यों आए थे? आपको जीवन देने के लिए, अंधकार के सामर्थ्य से छुड़ाने के लिए, बंधनों से छुटकारा देने के लिए, दुष्ट आत्माओं से मुक्ति देने के लिए, एक अच्छा स्वास्थ्य, अच्छा सफल और असरकारक है ना, इन्फ्लुएंशियल लाइफ, कि आपके जीवन के द्वारा लोग प्रभावित हो, आपके जीवन के द्वारा लोग नई बातें, अच्छी बातें सीखे। जहां आप जॉब कर रहे हो, जहां आप पढ़ाई कर रहे हो, आप में से लोग सीखे। प्रभु ने अपना जीवन को आपके अंदर डाला है। परमेश्वर का जीवन अभी हम में बहता है और परमेश्वर ने हमें उद्धार और अनंत जीवन दिया है कि वो जीवन कभी खत्म ना हो, हम उनके साथ आगे भी जीते रहेंगे। हालेलुया। अधिकार, अधिकार क्या है? What is authority? उसको कह सकते हैं डेलीगेटेड पावर, मतलब सौंप, सौंपा हुआ सामर्थ्य, है ना, सौंपा हुआ सामर्थ्य। लुका रचित सुसमाचार उसका दसवां अध्याय उन्नीसवीं आयत। लुका रचित सुसमाचार उसका दसवां अध्याय उन्नीसवीं आयत। विश्वासी के अधिकार, जब प्रभु यीशु मसीह ने नहीं अपने चेलों को भी भेजा था, उनको अधिकार दिया था। पहले बारह चेलों को, फिर सत्तर चेलों को, और उसके बाद जितने भी उसमें बढ़ते गए, जो आज तक बढ़ बढ़ रहे हैं और आने वाले समय में भी बढ़ेंगे, प्रभु ने उन सबको अधिकार दिया। क्या अधिकार दिया? पढ़े साथ मिलकर। ओके, देखो मैंने तुम्हें सांपों और बिच्छुओं को रौंदने का और शत्रु की सारी सामर्थ पर अधिकार दिया है, और किसी वस्तु से तुम्हें कुछ हानि न होगी। सांपों और बिच्छुओं पर, है ना, उसको रौंदने का अधिकार। ये क्या दर्शाता है प्यारो? ये शैतान का जो सामर्थ्य है, शैतान की जो शक्ति है, क्योंकि परमेश्वर ने कभी उनको कुछ सामर्थ्य दिया था, वो प्रभु ने लिया नहीं, पर आज हमें ही परमेश्वर ने उतना सामर्थ्य कर दिया है, क्योंकि मसीह हम में जीता है। हर रोज हम शैतान को हराते हैं, है ना। आपके जीवनों में हर रोज आप शैतान को हरा सकते हैं। सांप और बिच्छुओं पर अधिकार मतलब शैतान की शक्ति पर, अशुद्ध आत्माओं के ऊपर, दुष्टात्माओं के ऊपर और उनके साथ जुड़े हुए। कौन है जुड़े हुए? आप में से शायद कभी कोई गया हो, भुआ, तांत्रिक, जो भी आप कहते हो ना, विधियां करने वाले लोग, उन सब के ऊपर परमेश्वर ने आपको अधिकार दिया है। किसको? विश्वासी को, जो उसका चेला है, जो उसका शिष्य है, उनको प्रभु ने अधिकार दिया है। हमें यह इस अधिकार को समझना है कि यह अधिकार हमें मिल गया है, क्योंकि प्रभु ने तो ऑलरेडी दे दिया है। पर कब हमें समझ में आएगा? जब हम ये पढ़ेंगे। हम वचन पढ़ते नहीं हैं, इसलिए हम उसको स्वीकार नहीं कर पाते हैं। प्रभु ने ये अधिकार, ये सामर्थ हमें ऑलरेडी दे दिया गया है। और जब सामर्थ की बात आती है, नहीं, सामर्थ है, उस सामर्थ को उपयोग करने का, इस्तेमाल करने का अधिकार प्रभु ने दिया है, है ना। पीछे कौन है?
दो लो, दो लोग आएंगे, दो बच्चे आ जाओ जल्दी से, इसको अच्छे से समझ सके ना। ओके आ जाइए, इनको हम प्रभु यीशु मसीह बना देते हैं और ये है विश्वासी। ओके, ये प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि मैंने तुम्हें सांप और बिच्छुओं पर, मतलब शैतान की हर एक शक्ति, हर एक सामर्थ पर तुझे अधिकार दिया है। इसके पास कोई सामर्थ है? नहीं, पर जो सामर्थ का सोर्स है ना, वो प्रभु यीशु मसीह है, है ना। Thank you, है ना। सामर्थ का जो सोर्स है वो अधिकार कि, कित, कितना बड़ा अधिकार है वो कैसे पता चलेगा कि उस अधिकार के पीछे कौन सा सामर्थ है, है ना। उस अधिकार के पीछे जब आप प्रभु यीशु मसीह का नाम लेते हो तो वो नाम लेने के पीछे कौन सा सामर्थ है? खुद परमेश्वर का सामर्थ। जिस सामर्थ से प्रभु यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, वो पुनरुत्थान का सामर्थ, परमेश्वर का सामर्थ, प्रभु यीशु मसीह का सामर्थ। यीशु का नाम जब हम लेते हैं वो प्रवाहित होता है। जब भी हम प्रभु यीशु मसीह का नाम लेते हैं वो कार्य करता है। हमारे उस अधिकार के पीछे परमेश्वर का सामर्थ है। हालेलुया। इसको थोड़ा सिंपल सिंपल तरीके से समझने के लिए आप रास्तों में जब जाते हो, बाइक लेके, गाड़ी लेके, हर एक चौराहे पे, शायद कुछ चौराहे पर वो नहीं लाइट्स होंगी, उस लाइट्स को भी कुछ अधिकार मिले हैं, है ना, कि आपको रोक देते हैं, आपको जाने की अनुमति देते हैं। कई चौराहों पर ट्रैफिक पुलिस होंगे, है ना। जैसे ही ट्रैफिक पुलिस आता है, हाथ खड़ा करता है, सबको रुक जाना पड़ता है। शायद जिम्मी ना रुके <laughs> क्योंकि हम जाते हैं साथ में, शायद वो ना रुके, पर जैसे ही हाथ खड़ा करते हैं सबको रुक जाना पड़ता है। क्या उसके हाथ में कुछ सामर्थ्य है? मान लो कि वो गाड़ी आएगी सामने से तो इसका हाथ भी कुचल जाएगा, वो खुद भी कुचल जाएगा। क्या उसके हाथ में कोई सामर्थ्य है? नहीं है। पर कानूनी तौर पर उनको जो अधिकार मिला है, उसके पीछे जो गवर्नमेंट है, जो कानूनी व्यवस्था है, वो उनको सामर्थ्य देती है कि उसके एक हाथ उठाने से सारी गाड़ियां रुक जाती है। और जैसे वो अलाउ करता है, वो उनको जाने की अनुमति मिलती है। वैसे ही हमारे अंदर ऐसी कोई सामर्थ नहीं है, पर प्रभु की सामर्थ हम में काम करती है। हमारे पीछे परमेश्वर है, प्रभु यीशु मसीह है। जब भी हम उसका नाम लेते हैं वो कार्य करता है। हालेलुया, हालेलुया। प्रभु को धन्यवाद हो। आइए हम एक मिनट के लिए प्रभु का धन्यवाद करें इस सामर्थ के लिए जो परमेश्वर ने हमें दी है। हम तो शायद उसके लायक नहीं थे, हम पापी ही थे, पर परमेश्वर ने हमें चुन लिया, अपने सामर्थ्य से हमें भरे। धन्यवाद करें, धन्यवाद करें हर एक सामर्थ्य जिसका आज तक आपने इस्तेमाल किया है, धन्यवाद करें। प्रभु तेरे सामर्थ्य के लिए धन्यवाद। प्रभु जो अधिकार आपने हमें दिया उस अधिकार के लिए धन्यवाद। प्रभु आज तेरे कारण उस सामर्थ्य का हम इस्तेमाल कर सकते हैं, परमेश्वर की सामर्थ्य का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रभु हम तेरा धन्यवाद करते हैं, प्रभु हम तेरा धन्यवाद करते हैं। Thank you Lord, thank you Jesus.
एफेसियों की पत्री उस-, उसका छठवां अध्याय और दसवीं आयत। एफएसी छठवां अध्याय और दसवीं आयत। आइए हम साथ मिलकर पढ़े। इसीलिए, साथ मिलकर, इसीलिए प्रभु में और उसकी शक्ति के प्रभाव में बलवंत बनो। किसकी शक्ति के प्रभाव में? आपकी शक्ति नहीं, प्रभु में और उसकी शक्ति। प्रभु की शक्ति में आप कब बढ़ोगे? जब उसके आगे क्या लिखा है? पहले कहां बढ़ना है? प्रभु में और उसकी शक्ति। तो आप सामर्थ्य में बढ़ना चाहते हो तो प्रभु में बढ़ना पड़ेगा। हालेलुया। जितना आप प्रभु में बढ़ते जाओगे, बढ़ते जाओगे, उतना ही वो सामर्थ्य कार्य करता जाएगा, करता जाएगा। प्रभु में और उसकी शक्ति के सामर्थ्य में, उसके प्रभाव में हमें बलवंत होना है, बढ़ते जाना है। प्यारो, सर्कस में कई लोगों ने आपने सर्कस देखा होगा, है ना? वो जो रिंग मास्टर होता है वो बड़े से बड़े शेर को नहीं, जैसे कहता है वैसे वो करता है, क्योंकि वो भी सामर्थ कहाँ से आया है पता है? क्योंकि एक समय पर आदम को अधिकार दिया गया था पूरी सृष्टि के ऊपर। कुछ कुछ लोगों ने कुछ कुछ सामर्थ के बारे में जाना, आज वो उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। जो खोया हुआ सामर्थ था वो प्रभु मसीह में ऑलरेडी लौटा दिया गया है। जितना हम उसके बारे में जानेंगे उतना ही उस सामर्थ का हम इस्तेमाल करने, करने पाएंगे। और ये है हम विश्वासियों का सामर्थ। और हमारे उस अधिकार के पीछे परमेश्वर है, है ना, प्रभु यीशु मसीह है जो उस अधिकार को पावर देते हैं, सामर्थ देते हैं। केनेथ हेगिन सर जो प्रभु के एक बड़े दास हो गए, उनके जीवन में एक बार अपने बारे में बताते हुए वो कहते हैं कि एक बार उनके शरीर में कुछ तकलीफें हुई कि हर रात, हर रात हृदय में कुछ, उनको हार्ट में कुछ तकलीफ होती थी और वो हार्ट ही उनके लिए अलार्म बन जाता था। मतलब उन, उत, उतनी वेदना होती थी कि वो उठ जाते थे, है ना। और जैसे ही उठते थे, क्योंकि वो प्रभु के दास थे, जानते थे, उन्होंने प्रार्थना करना शुरू किया। ऐसा हर रोज, हर रोज, हर रोज लगातार छः महीनों तक हुआ। हर रात जितनी भी बार उनको पेन हो वो उठ जाते थे उस पेन के कारण, और जैसे ही उठते थे वो प्रार्थना करने लगते थे। पर एक दिन, छः महीने के बाद एक दिन ऐसा आया कि जैसे ही वो प्रार्थना, वो उनको पेन, भारी पेन हुआ, वो फिर से उठ गए। जैसे ही वो उठ गए, वो प्रभु की ओर से उनको एक स्वप्न मिला। वो स्वप्न में चले गए और स्वप्नों में वो क्या देखते हैं? वो देखते हैं कि वो और उनके एक दोस्त जो प्रभु के दास थे, वो चलते चलते ऐसे जा रहे हैं और एक बड़ा सा ग्राउंड है, स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स का मैदान, और दोनों की ओर, दोनों ओर कुछ टेबल्स लगी हुई है, पीछे पब्लिक, पब्लिक बैठी हुई है, और ये और प्रभु के दास ऐसे चलते चलते जा रहे हैं। अचानक से भीड़ में से एक भाई कूद कर अंदर ग्राउंड में आ जाता है और प्रभु के दास केनेथ हेगिन सर को कहता है कि लुक, देखो उधर, उधर देखो। और जैसे ही वो उधर देखते हैं, वहां पर दो बड़े-बड़े चिल्लाने वाले, बड़ी आवाज निकालने वाले शेर थे और वो उनको ही ताक रहे थे। और जैसे ही प्रभु के दास ने, वो बंदे ने और उनके साथ जो दास था उन्होंने देखा, प्रभु का दास दौड़ने लगा, भागने लगा। आप भी भागोगे ना? नहीं भागोगे? वो जब गिर गए थे तब तो सिर्फ नाम से कई लोग भागे थे कि शेर आया, शेर आया, कई लोग भागने लगे। वो प्रभु का दास वहां पर भागने लगा और जैसे वो भाग रहा था, अचानक से उनके माइंड, उनके माइंड में कुछ प्रभु ने विचार डाला, उनको सोच कुछ विचार आया और वो तुरंत रुक गया कि मैं क्यों भाग रहा हूं। और जैसे ही वो रुक गया, वो पीछे मुड़कर ऐसे भाग रहे थे, वो पीछे मुड़कर खड़े हो गए और शेरों का उन्होंने सामना किया। वो खड़े हो गए और जैसे ही शेरों का उन्होंने सामना किया, उन्होंने कहा कि प्रभु यीशु मसीह के नाम में मैं तुझ पर अधिकार लेता हूं, तू मुझे कुछ भी हानि नहीं कर सकता है। ड्रीम में हो रहा है सब कुछ, है ना, तो मुझे कुछ भी हानि नहीं कर सकता है। और उसके बाद वो शेर वहां पर आए, उनको घुटनों तक ऐसे सूंघा, स्मेल किया और प्रभु का दास वहां पर लिखता है कि बिल्ली के बच्चे जैसे होते हैं वैसे वो मेरे आगे पीछे मंडरा के वो चला गया। वो दोनों शेर चले गए। और जैसे ही उसमें से वो ड्रीम में से अभी बाहर आते हैं, उनका पूरा पेन गायब हो चुका था, उनका पूरा पेन गायब हो चुका था। और उनके मन में जो वर्ड्स आती है, वचन आता है, क्योंकि उन बातों को वो समझ रहा है अभी, है ना। प्रभु, प्रभु का दास यहाँ पर एक और चीज कहता है प्यारो, कई बार हमें भी ड्रीम आते हैं ना। प्रभु का दास ऐसा कहता है कि यदि आपको कुछ ड्रीम आए और उसके उठने के बाद वो ड्रीम का आपको पता ना चले तो उस ड्रीम को भूल जाओ, उस ड्रीम को भूल जाओ। पर जैसे ही आप उठते हो उस ड्रीम के बारे में कुछ कुछ बातें एटलीस्ट या सारी बातें प्रभु आपको बताता है तो वो प्रभु की ओर से है, है ना। सा सब हर कोई ड्रीम, हर एक ड्रीम प्रभु की ओर से नहीं है। इस संसार में हमारा जैसे जीवन जाता है, कई चीज़ों से हम टकराते हैं, हमारा सोच विचार जहाँ पर रहते हैं, कई सारी बातें उसके कारण भी आते हैं। पर प्रभु की ओर से जब ड्रीम होगा, प्रभु के और एक दास है साधु सुंदर सिल्वराज, वो ऐसा कहते हैं कि जब प्रभु की ओर से आपको ड्रीम होगा, सबसे पहले आपको हर एक चीज़ें फ्रॉम बिगिनिंग, जब आपने स्वप्न देखना शुरू किया वहां से लेकर जब स्वप्न खत्म होगा, आपको हर एक चीज एकदम डिटो विद डिटेल आपको पता रहेगी। और उसमें आप जैसे समझने की कोशिश करोगे, प्रार्थना करोगे, प्रभु का आत्मा आपको समझाता जाएगा, तो वो प्रभु की ओर से है। कई बातें आप आधा ड्रीम याद है आधा नहीं है, उन सब बातों को भूल जाओ। कई बार हमारे ऊपर फोन आते हैं कि पास्टर जी प्रार्थना करिए, मुझे एक ऐसा डरावना ड्रीम आया था, है ना।
भूत का पिक्चर और सीरियल देखोगे, वो अभी तो बहुत कुछ चल रहा है। कई बार किसी के घर पे बैठे होते हैं ना, तो ऐसा वो आ, आता है उसका क्या एडवर्टाइजमेंट, वो नागिन या क्या है उसका सीरियल का नाम पता नहीं, पर वो आता है। ऐसा सब कुछ देखोगे तो वही सब आएंगे ना फिर ड्रीम में, है ना। सही वचनों से और सही नॉलेज से अपने मन को भरोगे तो सही बातें आएगी। वचनों से भरोगे तो प्रभु के वचन के द्वारा जो सामर्थ कैसे कार्य करती है वो सब प्रभु सिखाएगा। यहाँ कहते हैं, कहने, अ, केनेथ हेगिन सर के स्वप्न में ये जब हुआ, जैसे ही वो उठे उनका पूरा पेन चला गया, वो संपूर्ण रीति से त्वरित ऑन that moment, उसी क्षण वो चंगे हो गए। और पहला पतरस पाँच आठ और नौ ये वचन उनके दिमाग में आया। पहला पतरस पाँच, पांचवा अध्याय आठवीं और नौवीं आयत, सचेत हो और जागते रहो क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गर्जने वाले सिंह के समान इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए। कौन हमारा वैरी है? शैतान। वो योजनाएं करता है आपके और मेरे प्रभु के विश्वासियों के, प्रभु के बेटों के जीवनों के विरुद्ध में। पर उसके बाद ही नौवीं आयत, विश्वास में दृढ़ होकर उसका सामना करो। हालेलुया। जैसे ही कहने थे कि सर ने दौड़ने से रोककर उसका सामना किया, प्रभु यीशु मसीह के नाम में जो अधिकार है उसका इस्तेमाल किया, जो शेर थे वो बिल्ली के पिल्ले बन गए, है ना। उनका वो शेर ही थे पर बिल-, बिल्ली के बच्चों की समान वो उनके आ, आ, आगे पीछे मंडरा कर वो चले गए, उसको कोई हानि नहीं हुई। विश्वास से दृढ़ होकर शैतान का सामना करो। हालेलुया। प्रभु का दास कहता है कि ये चंगाई का मेरा युद्ध ये छह महीने चला, पर जैसे ही परमेश्वर ने अपने स्वप्न के द्वारा मुझसे बातें की, उसी क्षण, जिस क्षण उन्होंने स्वप्न में ही उस अधिकार का इस्तेमाल किया था, उन्होंने वास्तविक जीवन में उस चंगाई को देखी। स्वप्न में उस अधिकार का इस्तेमाल हुआ, वास्तविक जीवन में चंगाई को देखी। तो सोचो प्यारो, जब आप वास्तविक जीवन में उस अधिकार का उपयोग करोगे, आप क्या नहीं देख पाओगे। यदि आज आपके जीवन में कोई भी तकलीफ है, कोई भी तकलीफ है, आए दो मिनट के लिए प्रार्थना करें, याद करें, आंखें बंद करें, आंखें बंद करें, अपने जीवनों की तकलीफ के बारे में सोचें। जो भी दुख, तकलीफ, वेदना, कोई भी ऐसी चीज जिससे आप जूझ रहे हो, चाहे वो बीमारी हो, चाहे किसी के द्वारा सताया जाना हो, चाहे आपके विश्वास के द्वारा सताया जाना हो, आप विश्वास से कहे कि प्रभु यीशु मसीह के नाम में इस दुख को, इस बीमारी को, प्यारो आप अपनी अपनी परिस्थितियों को पर बोले है ना, चुप मत बैठे रहना, आपके अधिकार को इस्तेमाल करें। कहिए, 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 चुप मत बैठे रहो, अपने अधिकार का इस्तेमाल करो। जो भी तकलीफ है आप कहिए कि प्रभु यीशु मसीह के नाम में आपकी जो भी तकलीफ है उसका नाम लीजिए और कहे कि मैं तुझे डांटता हूं, मेरे जीवन में तुझे कोई अधिकार नहीं है, मेरे जीवन में प्रभु यीशु मसीह राज करता है और मैं प्रभु यीशु में विजेता से बढ़कर हूँ, जयवंत से बढ़कर हूँ। मैं प्रभु यीशु मसीह में विजयवंत हूँ। प्रभु यीशु मसीह में चंगाई मेरे लिए है। प्रभु यीशु मसीह में अनंत जीवन मेरे लिए है। प्रभु यीशु मसीह में एक बोल्डनेस, हिम्मत भरा जीवन मेरे अंदर है। आप विश्वास से कन्फेस करें, विश्वास से कन्फेस करें। प्रभु यीशु मसीह में जो अधिकार हमें मिले हैं उस अधिकार का इस्तेमाल करें। हालेलुया। आंखें खोले। Be strong in the Lord. प्रभु में दिन प्रतिदिन बलवंत होते जाइए। पहला यूहन्ना चौथा अध्याय और चौथा भी आयत, चौथी आयत। पहला यूहन्ना चौथा अध्याय चौथी आयत। ये आखिरी वचन, अ, समझकर हम पूरा करेंगे, है ना। क्या लिखा है? हे बालकों, तुम परमेश्वर के हो और तुमने उन पर जय पाई है, क्योंकि जो तुम में है वह उससे जो संसार में है बड़ा है। किसके ऊपर जय पाने की बात की है? शैतान के ऊपर, उनके कार्यों के ऊपर, उनकी योजनाओं के ऊपर और उनके साथ जो कोई भी जुड़ा हुआ है, जो कुछ भी जुड़ा हुआ है, उन सब के ऊपर जय पाने की बात की है, है ना। आप मेरे साथ बोले कि मैं परमेश्वर का हूं और मुझ में शैतान पर जय पाने की सामर्थ है। मैंने शैतान पर, उनकी योजनाओं पर जय पाई है, क्योंकि जो मुझ में है, जो मसीह मुझ में है, जो वह मसीह जो इस संसार में शैतान है, उससे बड़ा है, उससे बड़ा है, क्योंकि हम मसीह में है और मसीह हम में है। पर इसके लिए प्रभु ने क्या कहा है? यदि मेरे वचन तुम में बने रहे और तुम मुझ में बने रहो, है ना। वचन के द्वारा हम प्रभु में बने रहते हैं और प्रभु हम में बना रहता है। जितना ही आप प्रभु के वचनों के प्रकाशन में बढ़ते जाओगे, आप प्रभु में बढ़ते जाओगे और परमेश्वर की सामर्थ्य में भी बढ़ते जाओगे। यीशु मसीह जो हमारे अंदर है वह शैतान जो इस संसार में है उससे बड़ा है, उससे बड़ा। एक्चुअली तो उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं है, है ना, कोई कंपैरिजन ही नहीं है। परमेश्वर था, है और रहेगा। उसको बनाने वाला एक समय पर जब वो एक करूब हुआ करता था, एक स्वर्गदूत हुआ करता था, उसको बनाया ही परमेश्वर ने था, है ना।
आगे एक जगह पर और किन किन चीजों पर, शैतान पर और उनके जो भी संसार में है उससे परमेश्वर का सामर्थ्य जो हम में है वो बड़ा है। कौन कौन शैतान के साथ है? प्रधान अधिकारियों, है ना, अ, संसार के अंधकार के हाकिमों, ये सब शैतान की सेनाओं में जुड़े हुए हैं ना। वो इस संसार के कोई लोग नहीं है ना, आपके चाचा मामा सास ससुर वो सब नहीं है, वो शैतान के साथ जुड़े हुए हैं। तो प्रभु के दास ने एक बार वो गवाही बताई थी नहीं, किसी ने कहा कि यहाँ प्रभु के दास ने कहा कि शैतान को डांटो, वहां पर वो सास आकर कंप्लेन करती है कि मेरी बहू मुझे डांट रही है। तो कोई लोगों के विरुद्ध में हमारा नहीं, इसीलिए प्रभु का वचन कहता है कि हमारा जो युद्ध है वो लहू और मांस के खिलाफ नहीं है, मतलब इंसानों के खिलाफ नहीं है, पर उनके पीछे जो दुष्ट शैतान कार्य कर रहा है उनके खिलाफ है। हालेलुया। और उस युद्ध में हम विजयवंत हो चुके हैं, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस के ऊपर विजय पाई है, मृत्यु के ऊपर विजय पाई है, शैतान के ऊपर विजय पाई है, और वो विजय हमारा है। परमेश्वर ने, प्रभु यीशु मसीह ने आपको और मुझे अपनी विजयवंतता में चलाने के लिए बुलाया है। हालेलुया। हमारे अधिकार के पीछे परमेश्वर की सामर्थ्य है, और यीशु मसीह जो हमारे अंदर है वह शैतान से बड़ा है। उसका सामर्थ्य अजोड़, और वो इतना सामर्थ्य है कि उसके सामर्थ्य से ऊपर किसी का सामर्थ्य नहीं है, है ना, क्योंकि वही अल्फा और ओ-, ओमेगा है, वही आदि और अंत है, जो शुरू से था वही रहेगा। हालेलुया। और यही अधिकार प्यारो कलीसिया के पास है। कलीसिया मतलब आपके पास है, मेरे पास है। आए हम सब आंखें बंद करें, आए हम सब आंखें बंद करें। रिखा पाखा थारा ला रा बा रिखो लो रोबो। री पाखा थारा ला रा बा रिखो लो रो शिकी। हमें अंधकार के प्रधानों, अधिकारियों और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से जो आकाश में है, उन सब के ऊपर प्रभु यीशु मसीह में अधिकार मिला है। हमारे पास वो अधिकार है क्योंकि हम प्रभु यीशु मसीह में हैं और प्रभु हम में हैं। हमारी हर एक लड़ाई जो शैतान से है, हमें यह जानकर लड़नी है कि यीशु ने उनको हराया है। प्यारो, आपके जीवन में ऐसी कौन सी लड़ाइयाँ हैं, ऐसे कौन सी बातें हैं? हर एक उन बातों के सामने, जैसे आज वचन में हमने सीखा है, जैसे प्रभु के दास केनेथ हेगिन सर की गवाही के द्वारा हमने सीखा, अपने अधिकारों का इस्तेमाल करें, अपने अधिकारों का इस्तेमाल करें उन हर एक बातों के सामने।
प्रभु यीशु मसीह ने शैतान को हमारे लिए हराया है। हम प्रभु यीशु मसीह में जयवंत से भी बढ़कर है। ये वचन कहता है कि we are more than a conqueror, हम जयवंत से भी बढ़कर है प्रभु यीशु मसीह में। कई लोग मा-, ऐसा मानते हैं कि ये शायद कुछ ही लोगों के लिए ये अधिकार है। नहीं प्यारो, हर एक व्यक्ति जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करता है, उनका चेला बना है, प्रभु यीशु मसीह के पीछे चल रहा है, ये सारी सामर्थ हम हर एक विश्वासियों के पास है। और शैतान का ये हथियार है कि इस अधिकार को वो जानने नहीं दे रहा है। वो नहीं चाहता है कि इस अधिकारों को हम जानें। हमें शैतान के ऊपर अधिकार है और शैतान हारा हुआ है। प्यारो, आपके जीवन के हर एक उन तकलीफों के बारे में, आपके जीवन में कौन से कौन से ऐसे शैतान हैं, चाहे वो कोई परिस्थिति हो सकती है, कोई ऐसी घटना हो सकती है जो आज भी आपको परेशान कर रही है, आज भी आपको दुखी कर रही है, आज भी आपको मायूस कर रही है, ऐसी कोई बात है जो आपको बार-बार डिप्रेशन की ओर ले जा रही है। प्यारो, परमेश्वर ने जो सामर्थ्य, जो अधिकार आपको दिया है, उस अधिकार का इस्तेमाल करें। यदि कोई बीमारी है, उस बीमारी के खिलाफ इस अधिकार का इस्तेमाल करें। आपको कभी पास्टरों को कॉल करने की, हमें कॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप सीधा जो सामर्थ्य ऑलरेडी आपको मिल चुकी है, उस अथॉरिटी के साथ, अधिकार के साथ उस सामर्थ्य का इस्तेमाल करें और अपने जीवनों में जयवंत हो। प्यारो, आज हम ऐसी प्रार्थना नहीं करेंगे, पर आप इस सामर्थ्य का इस्तेमाल करोगे। आखिर में हम सिर्फ इतना ही कहेंगे कि प्रभु, आ, आपके नाम से इन्होंने जो भी मांगा है, जो अधिकार आपने उनको दिया है, उस अधिकार का उसने इस्तेमाल किया है, वो उनके जीवनों में पूरा हो। यदि आप चाहते हो अपने स्थानों पर खड़े होना, आप खड़े होइए, पर चुप मत बैठे रहिए। जो भी आपके जीवन में जो भी शैतान है, जो भी शत्रु है, जो भी शैतान है, जो भी शत्रु है, जो भी ऐसी घटनाएँ जो आपको दुखी कर रही है, मायूस कर रही है, जो आपके, आपको पीछे हटा रही है, आप कभी भी, अ, स्टडी में अच्छा कर रहे थे, आप नहीं कर पा रहे हो, तो ऐसे कोई भी लोगों के बोलो, बोले हुए शब्द जो आज भी आपको परेशान कर रहे हैं, उसके खिलाफ आप होइए। प्रभु यीशु मसीह के नाम में कहिए, इन सारी बातों को मैं मेरे जीवन में से नकारता हूँ यीशु के नाम में। इन सारी बातों को, इन घटनाओं को मैं नकारता हूं प्रभु यीशु मसीह के नाम में। इस बीमारी को मैं नकारता हूं प्रभु यीशु मसीह के नाम में। प्रभु, जैसा तेरा वचन कहता है कि जैसा प्रभु यीशु मसीह आप हो, वैसे इस संसार में मैं हूं। प्रभु, तुझ में कोई बीमारी नहीं थी, प्रभु तुझ में कोई चीजें नहीं थी, प्रभु इस संसार की कोई भी दुख तेरे अंदर नहीं थे। आपने तो वो कोड़े, वो खिले, वो भाला हमारे लिए खाया है। अब प्रभु आपके हृदय को उस भाले के द्वारा बेधा गया, वो चूर चूर हो गया, वहां से लहू और पानी बह निकला। प्रभु वो आपने हमारे लिए किया था। पर प्रभु जैसे आज आप स्वर्ग में हो, वैसे ही हम इस संसार में हैं। प्रभु हम तुझ में हैं, तू हम में है, इसलिए हम तंदुरुस्त हैं। कन्फेस करना शुरू करें, प्रभु यीशु मसीह में हम तंदुरुस्त हैं, प्रभु यीशु मसीह में हम स्वस्थ हैं, प्रभु यीशु मसीह में हम इंटेलिजेंट हैं, प्रभु यीशु मसीह में हम बुद्धिवंत हैं, प्रभु यीशु मसीह में मैं हर कुछ कर सकता हूँ। जो भी आप अपने जीवनों में चाहते हो प्रभु यीशु मसीह के नाम में कन्फेस करना, प्रार्थना करना शुरू करें और प्रभु यीशु मसीह आपके लिए करेगा। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. परमेश्वर पिता, हम धन्यवाद करते हैं आज के इस दिन के लिए, इस समय के लिए। जो कुछ भी प्रभु आपके बच्चों ने, आपके लोगों ने आपके नाम से मांगा है, आपके दिए हुए अधिकार का उन्होंने इस्तेमाल किया है, प्रभु वो सारी चीज़ें उनके जीवनों में हो जाए प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम में। वो सारी चीज़ों को, वो हर एक आत्मिक आशीषों को वो पाए प्रभु यीशु मसीह के नाम में। यदा, यदि कहीं पे भी किसी के जीवन में दुष्ट शैतान शत्रु बैठा हुआ है, अभी इसी वक्त यीशु मसीह नासरी के नाम से हम आदेश देते हैं, live right now, live right now, live right now, set free in the mighty name of Jesus Christ. अभी यीशु मसीह नासरी के नाम में स्वतंत्र हो जाओ। छुटकारा आपके लिए है बहन, छुटकारा आपके लिए है। रिखाला राबा रिखोलो रोशिखे। धन्यवाद यीशु। प्रभु का धन्यवाद करना शुरू करें। जो जो आपने मांगा है ऑलरेडी आपको मिल चुका है, विश्वास से ग्रहण करें। जो भी आपने मांगा है विश्वास से ग्रहण करें। प्रभु का धन्यवाद करें, धन्यवाद करें, धन्यवाद करें, धन्यवाद करें, धन्यवाद करें। Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Jesus. सारी आदर, महिमा और सम्मान और जलाल सिर्फ और सिर्फ हम आपको देते हैं प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम में। सब साथ मिलकर कहे आमीन, आमीन। परमेश्वर ने सिखाई हुई प्रार्थना सब साथ मिलकर बोलेंगे। वो આકાશમાં મારા બાબા, તમારું નામ પવિત્ર મનાવો, તમારું રાજ્ય આવો, જેમ આકાશમાં તેમ પૃથ્વી પર તમારી ઈચ્છા પૂરી થાઓ. દિવસની અમારી રોટલી આજ અમને આપો, અને જેમ અમે અમારા ઋણીઓને માફ કર્યા છે તેમ તમે અમારા ઋણો અમને માફ કરો, અને અમને પરીક્ષણમાં ન લાવો, પણ ભૂંડાઈથી અમારો છૂટકો કરો, કેમ કે રાજ્ય તથા પરાક્રમ તથા મહિમા સર્વકાળ સુધી તમારા છે. આમીન, આમીન. अब उस महान परमेश्वर पिता का प्रेम, प्रभु यीशु मसीह का कृपा और सत्यता, प्रभु पवित्र आत्मा की संगति, सहभागिता, प्रभु पवित्र आत्मा के संग का जीवन, उनके साथ उठना बैठना बातचीत करना, अब से लेके हम सब के साथ उसके अधिकार का उपयोग करना, अब से लेकर हम सभी के साथ, हमारे परिवार के साथ और विश्व, विश्व भर के हर एक विश्वासियों के साथ आज से लेकर प्रभु के आगमन तक बना रहे। सब साथ मिलकर कहे आमीन।